आज हेडिंग बनाइए, development strategy and challenges. Development strategy and challenges, विकास कामा रणनीति और चुनौतियाँ। पहले समझो कंसेप्ट क्या है DEVELOPMENT का। तो कंसेप्ट ऑफ DEVELOPMENT, एक हेडिंग बनाओ, द कंसेप्ट ऑफ DEVELOPMENT। जैसे कभी कोई पूछे कि विकास क्या है, क्या है उसकी अवधारणा, तो यह एक लाइन बता देना। लिखो, the concept of DEVELOPMENT basically signifies the situation, that situation signifies that situation. विकास की अवधारणा मूलतः situation which is higher and effective. विकास की अवधारणा मूलतः उस स्थिति का द्योतक है जो अपनी पूर्ववर्ती अवस्था से उच्चतर व प्रभावी होती है, अपनी पूर्ववर्ती व्यवस्था से उच्चतर और प्रभावित होती है। Than its previous state and often clearly indicates progressiveness and gradualism. Gradual समझते हैं ना, ग्रेजुअलिज्म। अवस्था से उच्चतर व प्रभावी होती है और प्रायः सुस्पष्ट रूप से प्रगतिशीलता एवं क्रमिकता को इंगित करती है। उसके आगे की ही बात करेगा वो, तब विकास की अवधारणा समझी जाएगी। फैक्ट लिखें, तथ्य। The most important fact regarding the concept of DEVELOPMENT. अगर ये चीज़ जो आप लिख रहे हैं, अगर ये चीज़ हो रही है और किसी कम्युनिटी के लिए हो रही है, किसी क्लास के लिए हो रही है, किसी प्रकार के सिस्टम के लिए हो रही है, तो आप समझ लीजिएगा कि उसका सोशल जस्टिस भी हो रहा है और DEVELOPMENT भी हो रहा है, है ना। जैसे अंबेडकर थे, अगर उनको अंबेडकर को स्कॉलरशिप मिल जाए तो वो ग्रेजुअली अब कहीं ना कहीं इम्प्रूव कर जाएंगे। जैसे ग्रेजुअलिज्म जो बोला ना, DEVELOPMENT, जैसे अभी कोई भी चीज़ का उदाहरण दिया कि जैसे आप एग्ज़ाम में गए और आपने कुछ उसमें तुलनात्मक, आज की तुलना में कल की तुलना में परसों, ऐसे करते करते बेहतर किया, तो ये यही है DEVELOPMENT का कंसेप्ट। लेकिन DEVELOPMENT का इसमें तीन बातें हैं, आप समझेंगे तो एक तो कंसेप्ट DEVELOPMENT है, दूसरा STRATEGY है, तीसरा CHALLENGES भी है, है ना। तो जब हम कोई भी फोकस होते हैं किसी भी चीज़ पर, तो फोकस होते हैं हम DEVELOPMENT पर और DEVELOPMENT के टूल्स पर, जो एक STRATEGY है, किस STRATEGY से आप जा रहे हैं, क्या टूल्स उसमें एग्जीक्यूट करेंगे।
और अगर आप इसके बाद भी चैलेंजेस से आप अनभिज्ञ हैं, भाई कोई भी चीज़ करेंगे तो उसके अपने एक चैलेंज भी तो होंगे ना। हमें हमेशा देखे होंगे कि चैलेंजेस जो हैं को हम थोड़े साइड करते हैं, वो लगता है कि ये समस्या हमारे लिए नहीं है। जैसे किसी का रोड पे एक्सीडेंट होना सावधानी के लिए एक चैलेंज है, किसी व्यक्ति का किसी व्यक्ति से उलझना दिमाग ख़राबी के लिए एक चैलेंज खड़ा कर दिया आपने कि कूल माइंडेड जा रहे थे, आपने दिमाग ख़राब कर लिया। तो जो आप DEVELOPMENT जो करते हैं उसमें DEVELOPMENT में एक STRATEGY तो इन्वॉल्व होती है, लेकिन अगर आपने ये गलती कर दिया कि ये क्या चैलेंज खड़े हो सकते हैं इससे, जैसे ओवरब्रिज बनते समय हमेशा ये लगेगा कि सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है और एक STRATEGY भी बनाया जाता है, लेकिन जब वही ओवरब्रिज किसी कारण से गिर जाता है तो गिरा क्यों? क्योंकि आपने जो इससे खड़े होने वाले चैलेंज थे, जो, जो चुनौतियां थी, उसको, उस पर ठीक से काम नहीं किया आपने, क्योंकि आपने बनाने पे तो ध्यान दिया, लेकिन ये गिर भी सकता है तो इसके लिए क्या STRATEGY अपनाई जाए, ये चैलेंज आपने शायद समझा ही नहीं। तो चैलेंजेस रहेंगे, समझ रहे ना, चैलेंजेस तो रहेंगे। चैलेंजेस आप अपने को सुधार की एक प्रक्रिया मान के चलिए, चुनौतियां जो है सुधार की एक प्रक्रिया ही है। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि चैलेंज आया ही नहीं तो चैलेंज किसकी ज़िंदगी में नहीं है। तो सोशल जस्टिस को पाने के लिए आपको STRATEGY को सही रखना है। तो DEVELOPMENT क्या है पहले वो समझ लो। DEVELOPMENT है प्रोग्रेसिवनेस, और वो क्रमिक तौर पर ग्रेजुअली उसमें दिखना चाहिए। और इसके फैक्ट, इसके टूल्स क्या हैं, या आर्थ जैसे कहते हैं ना समृद्धि और विकास क्या है, अभी उसको भी थोड़ा समझ लें। ये थोड़ा इकोनॉमिक पार्ट जैसा लगता है ये, जैसे हम लोग इंडियन इकोनॉमी में पढ़ते हैं उसी तरीके से इसका भी है। तो लिखो जरा सा, the most important fact regarding the concept of DEVELOPMENT, विकास की अवधारणा के संबंध में सर्वप्रमुख तथ्य यह है of DEVELOPMENT is that it can not be confined to any particular area, to any particular area. सर्वप्रमुख तथ्य यह है कि इसे एक क्षेत्र विशेष तक सीमित नहीं किया जा सकता, any particular, rather it is deeply related to all areas of economy, It is deeply related to all areas of economic, बल्कि यह व्यापक रूप में इकोनॉमिक, आर्थिक, पॉलिटिकल, राजनीतिक, सोशल, सामाजिक, टेक्नोलॉजिकल, तकनीकी सभी क्षेत्रों से गहरे रूप से जुड़ा होता है, सभी क्षेत्रों से गहरे रूप से जुड़ा होता है। या कोई पर्टिकुलर एक एरिया से लेना देना नहीं है, ये सारी चीज़ें इसमें गुथी रहती हैं। एज वेल एज या एज वेल इतना लिख लो, इन द पॉपुलर सेंस, साथ ही साथ DEVELOPMENT is a basically considered around the economy, साथ ही प्रचलित अर्थों में विकास को मूलतः अर्थव्यवस्था के इर्द गिर्द माना जाता है। And discuss of DEVELOPMENT in a broad sense, discussion लिख लो, discussion of DEVELOPMENT in a broad sense often focus या फोकसेस कर सकते हो, focus on the strategy of economic DEVELOPMENT. प्रचलित अर्थों में विकास को मूलतः अर्थव्यवस्था के इर्द गिर्द माना जाता है और व्यापक अर्थों में विकास की चर्चा प्रायः आर्थिक विकास की रणनीति पर ही केंद्रित होती है, आर्थिक विकास की रणनीति पर ही केंद्रित होती है। अब लिखें economic DEVELOPMENT and economic growth, एक हेडिंग बनाइए, economic DEVELOPMENT and economic growth. पहला लिखिएगा, economic DEVELOPMENT is a broader concept than economic growth, than economic growth. सबसे पहले तो आपको यह समझ लेना है कि जो इकोनॉमिक DEVELOPMENT है वो बड़ा है इकोनॉमिक ग्रोथ से। आर्थिक विकास आर्थिक समृद्धि से व्यापक अवधारणा है, बड़ा है। नेक्स्ट लिखिए, ओनली क्वांटिटी, लिखें quantitative changes, only quantitative changes are evident in economic growth, in economic growth. आर्थिक समृद्धि में केवल परिणात्मक परिवर्तन स्पष्ट होते हैं, केवल परिणात्मक, क्या लिखा आपने, परिवर्तन स्पष्ट होते हैं। व्हाइल बोथ क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव है qualitative, qualitative and quantitative changes are involved in economic DEVELOPMENT. Clear हुआ? जबकि आर्थिक विकास में गुणात्मक और परिणात्मक दोनों परिवर्तन निहित होते हैं, दोनों परिवर्तन निहित होते हैं। नेक्स्ट लिखिएगा, द लिखो economic growth is basically an objective concept, an objective concept. आर्थिक समृद्धि मूलतः वस्तुनिष्ठ अवधारणा है, while economic development is a subjective concept, जबकि आर्थिक विकास व्यक्तिनिष्ठ अवधारणा है। अब एक हेडिंग बनाएंगे छोटा सा, लिखिएगा STRATEGY में बदलाव, चेंज इन STRATEGY। देखो हमारे यहाँ जो सिंपल ऐसा समझ के चलो कि अभी हमने सामाजिक की भी बात किया, इकोनॉमी भी बात किया, सोशल भी बात किया, तकनीकी भी बात किया, राजनीतिक भी किया। चार की बात कही कि ये सभी मिला दिया जाए तो ये, ये विकास है। लेकिन ये भी बताया कि आर्थिक जो विकास को लेकर के ज़्यादा डिस्कशन होता है। जैसे आप एक व्यक्ति के विकास को अगर आपको आंकना हो तो अगर इंटेलेक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से उसको आकलन करेंगे तो आप ये देखेंगे कि आ, ये कितना पढ़ा लिखा है, है ना। ये सोशली भी करेंगे, इंटेलेक्चुअल एजुकेशनली उसको देखेंगे, और भी उसको जो उसका समाज में क्या रोल है, किस तरीके से उसका कंसेप्ट है, कैसा वो अपने को रखता है। तो हर व्यक्ति क्या होता है, अपने अपने इंटरेस्ट की चीज़ जहाँ जिससे प्रभावित होता है लेता है। लेकिन विकास की क्या परिभाषा है? विकास की परिभाषा है प्रोग्रेसिवनेस और ग्रेजुअली चलते रहना। आप समझे ना, प्रोग्रेसिवनेस और ग्रेजुअली चलते रहना। जैसे गरीबी ग्रेजुअली घटनी चाहिए, बेरोजगारी घटनी चाहिए, महंगाई घटनी चाहिए, आदमी का एम्पावरमेंट, एम्पावरमेंट बढ़ना चाहिए, लोक सशक्तिकरण ग्रेजुअली होना चाहिए। ये DEVELOPMENT की डेफिनेशन है। तो विकास हमने क्या बोला, विकास व्यक्तिनिष्ठ, और ग्रोथ को क्या बोला हमने, वस्तुनिष्ठ। तो आप अगर अपने बच्चे की फीस दे लें, अपने लिए कपड़े बनवा लें, अपने लिए इलाज कर लें और अपनी पीढ़ियों से बेहतर कर लें, फिर आपका बच्चा और बेहतर कर ले और बेहतर कर ले, तो ये तो विकास हुआ। लेकिन आप कर्ज में दब जाएं, आप रोटियां चार पे आ जाएं, तो ये, ये प्रोग्रेसिवनेस नहीं हुआ। तो हमेशा कोई भी सरकार हो या कोई भी व्यक्ति हो, हमेशा सामने वो चीज़ रखती है जिससे आप उसका जो DEVELOPMENT है या उसका जो आभा मंडल है या उसका जो प्रभावशीलता है वो उसमें झलकती है।
तो सोशल जस्टिस केवल एक शब्द नहीं है, सोशल जस्टिस पूरा हिसाब किताब है। इसलिए आमतौर पर लोग अर्थव्यवस्था की ही चर्चा करते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि अर्थव्यवस्था के बड़े होने से आप बड़े नहीं होंगे। आप इंटेलेक्चुअल हैं कि नहीं, सोशली हैं कि नहीं, टेक्नोलॉजिकली करेक्ट हैं कि नहीं, पॉलिटिकली आप ठीक हैं कि नहीं, ये सब भी कंसेप्ट ऑफ DEVELOPMENT है, केवल इकोनॉमिक नहीं। ऐसे तो चोर उचक्के डकैत हैं, ऐसे तो बहुत लोग जेब काटे हैं, बहुत लोग सरकार का खजाना लूटे होंगे, बहुत लोगों ने ठेकेदारी में सड़क गलत बना करके अपनी तिजोरियां भरी होंगी, बहुत लोगों ने यही देख लीजिए पेपर बांट बांट करके लाखों रुपया रातों रात कमा लिए हैं, करोड़ों कमा लिए। तो क्या हम उनको प्रोग्रेसिवनेस में रख पाएंगे? ये कंसेप्ट ही नहीं है DEVELOPMENT का। DEVELOPMENT का हमें देखिए 20 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ, 21वां साल चल रहा है, हाँ, 20-21 साल से पढ़ाते पढ़ाते आप देख रहे हैं किस प्रांगण में पढ़ रहे हैं। 20 साल की पढ़ाई में इतना ही छोटा प्रांगण बना पाया। ये ग्रेजुअली ही हुआ होगा, कभी मोटरसाइकिल खरीदा होगा, कभी कार खरीदा होगा, ये सब ग्रेजुअली है। हाँ, लेकिन हमने सोशली या इकोनॉमिकली या इसी में विवाह भी करना है, इसी में बच्चे भी पैदा हो रहे हैं, फिर बच्चे पढ़ भी रहे हैं, फिर उनके लिए घर भी बनाना है, फिर कोचिंग भी देखना है, फिर अपनी बीमारी परेशानी को भी मैनेज करना है। तो बहुत उछाल तो नहीं हुआ है, लेकिन विकास का ग्रेजुअली कंसेप्ट यही होता है। आप एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जब जाएं तो उसमें प्रोग्रेसिवनेस और ग्रेजुअलिज्म दिखना चाहिए, बस यही विकास है। पता चला कि आप घमंडी हो गए, समाज से कोई लेना देना नहीं है, अनाप शनाप पैसा जमा कर लिए, ये, ये कंसेप्ट ही नहीं है DEVELOPMENT का। हालांकि आज के टाइम में इकोनॉमिक DEVELOPMENT को ही लोग DEVELOPMENT मानते हैं, क्योंकि आमतौर पर टीवी में या कहीं पर भी समाज में जाएंगे तो यही डिस्कशन होता है, है ना। लेकिन मैंने जैसे मनमोहन सिंह का उदाहरण दिया, पीछे से चले जाओ, सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बात करो, आगे आ जाओ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की बात करो, तो ये लोगों ने ग्रेजुअली ही तो किया। डॉक्टर अंबेडकर की बात कर लो उस ज़माने की, वो लोगों ने ग्रेजुअली ही तो DEVELOPMENT। अंबेडकर संविधान सभा के अडॉप्टिंग कमेटी के चेयरमैन रहे, हाँ, कहाँ से कहाँ यात्रा किया, और एक प्रकार से संविधान निर्माता कहलाते हैं, कहाँ से कहाँ यात्रा किया, ये ग्रेजुअली तो हुआ। और आप जाके देखें, पढ़े लिखे मिलेंगे, समाज में अनजस्टिस है उसके खिलाफ आवाज़ उठाए हैं, इकोनॉमिकली भी चीज़ों को समझते थे, लॉ मतलब एक कैलकुलेशन मिल जाएगा।
तो वही चीज़ आगे आगे प्रोग्रेसिव देखते जाएंगे तो प्रोग्रेसिवनेस देखना चाहिए।